तीन में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आएगा, यहाँ पर फिर आपको जीरो सिक्स लिखना है। कॉम्प्लीमेंट्री नंबर ऐसे नंबर होते हैं जिन दोनों नंबर्स का सम करेंगे तो आपको हंड्रेड मिलना चाहिए। 97 प्लस सेवन वन जीरो फोर, उसमें से बस एक कम कर लो, या 107 में से तीन कम किया 104, उसमें से एक कम करके 103 लिख दिया। तीन में तीन का मल्टीप्लाई करोगे माइनस नाइन होगा, माइनस नाइन का कॉम्प्लीमेंट्री नंबर 91 होता है। क्या होता है? 91, आगे 91 लगा दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों आज के इस सेशन में हम जानेंगे कैसे 100 के पास वाले नंबर्स का multiplication फास्ट किया जा सकता है। आपको सपोज एक नंबर मिल गया जो 100 के नियर है, 103, 103 में 107 का मल्टीप्लाई करना है तो कैसे करेंगे? 100 से कम अगर नंबर होता है, लाइक 97 में 94 का मल्टीप्लाई करना है, 97 में 91 का मल्टीप्लाई करना है तो कैसे फास्ट मल्टीप्लाई करेंगे? या फिर 100 से एक नंबर ज्यादा हो लाइक 103 और एक नंबर 100 से कम हो लाइक 94, इन नंबर्स का multiplication कैसे आप लोग देखकर बना सकते हैं, आज के इस सेशन में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग दो नंबर्स ले लेते हैं। यहाँ पर एक नंबर है 105 और एक नंबर है 107। आपको 105 में 107 का मल्टीप्लाई करना है तो क्या करेंगे, देखिए 100 बेस का यूज करेंगे, मतलब आपका जो बेस होगा वो क्या बन जाएगा सर, 100 आपका बेस यहां पर बन जाएगा, बेस हो जाएगा 100, ठीक है। 105 को आप लिख सकते हैं 105, 105 100 से कितना ज्यादा है सर, 5 ज्यादा है, आगे लिख दिया 5, ठीक है। 107 100 से कितना ज्यादा है, 7 ज्यादा है, आगे लिख दिया 7, ये प्लस है ना, 5 ज्यादा मतलब प्लस फाइव प्लस सेवन, ठीक है, क्लियर। अब आपको करना क्या है, सिंपली या तो 107 में 5 को ऐड कर दो, 107 प्लस 5 112, या फिर 105 में 7 को ऐड कर दो, आपको कितना मिल जाएगा, 112 मिल जाएगा। मतलब सर इनिशियल 3 डिजिट पर 112 आने वाला है, 112 मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, बस 7 में 5 का मल्टीप्लाई कर देना है। 7 में 5 का मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 35, 35 आपका आंसर हो जाएगा। 1 1 2 3 5 is the correct answer. अब बेटा एक बात ध्यान रखना, अगर ये दो नंबर सपोज ये 2 होता और ये 3 होता, 3 में 2 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 आएगा, यहां पर फिर आपको जीरो सिक्स लिखना है, नॉट 6 ओनली नहीं लिख सकते, 2 डिजिट लिखना है क्योंकि 100 बेस लेकर चल रहे हो, 2 नंबर तो आने चाहिए। क्लियर है? आगे समझते हैं सर, अगर नंबर आपका 100 से लेस हो जाता है, दोनों ही नंबर 100 से लेस हो गए, लाइक आपके सामने 97 है, 96 का एक एग्जांपल लेते हैं, 97 में आपको 96 का मल्टीप्लाई करना है, क्या करना होगा सर, 97 को चेक करना है कि 100 से कितना कम है।
जैसे 97 जो है 100 से तीन कम है, माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद 96 100 से चार कम है, माइनस फोर हो जाएगा। अगेन सेम चीज, या तो आप 97 में से 4 माइनस कर लो या 96 में से 3 माइनस कर लो, या तो 96 में से 3 माइनस कर लो या फिर 97 में से 4 माइनस, 97 माइनस 4 93 हो जाएगा, ठीक है। अब माइनस थ्री में माइनस फोर का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का 12, आगे आपको प्लस ट्वेल्व लगा देना है, 9312 आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। एकदम आसान इजी ट्रिक है, आप दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे और रेगुलर यूज टू में रहेंगे तो डेफिनेटली एग्जामिनेशन में ये ट्रिक का इस्तेमाल करके अपने कैलकुलेशन स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं। इसके बाद सर अब डाउट है कि एक नंबर 100 से बड़ा और एक नंबर 100 से कम हो गया तो क्या करेंगे, ध्यान से समझना, एक बार थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताने वाला हूं, फिर डायरेक्ट कैसे करेंगे वो हम लोग जानेंगे, ठीक है। एक नंबर फॉर एग्जाम्पल आपको दे दिया है 107 जो कि 100 से ज्यादा है, एक नंबर है 97 जो कि 100 से कम है। अब एक ज्यादा और एक कम वाला नंबर दोनों का मल्टीप्लाई करना है तो कैसे करेंगे, आपको सबसे पहले 107 में देखना है 100 से कितना ज्यादा है, 7 ज्यादा है, ठीक है। 97 100 से कितना कम है, सब माइनस थ्री है। अब देखिए यहां पर दिक्कत क्या है, जब आप प्लस सेवन में माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे ना तो माइनस का 21 आ जाएगा। इसके पहले ऐसा नहीं था, पॉजिटिव था। माइनस थ्री में माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस नाइन बनेगा, प्लस प्लस का मल्टीप्लाई करेंगे प्लस होगा, बट यहाँ पर प्लस सेवन में माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करने जाएंगे तो नेगेटिव हो जाएगा। तो ध्यान से सुनेंगे करना क्या होता है, आप यहाँ पर या तो 107 में से तीन माइनस कर दो, कर सकते हो, या 97 में 7 को ऐड कर दो। अगर आप 107 में से 3 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 104 बचेगा, ठीक है। अब जब आप 7 में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा माइनस का 24। अब आपको करना क्या है बेटा, इसमें से एक कैरी लेंगे तो बनेगा 100, क्योंकि 2 डिजिट नंबर है और 104 है, मतलब 100 में से आपको क्या करना पड़ेगा, 21 को माइनस करना पड़ेगा। 100 में से 21 को माइनस किया कितना हो जाएगा, 79 हो जाएगा। अब इधर क्या बचेगा, एक आपने कैरी दे दिया, 104 में से एक कैरी चला गया, बचेगा कितना, 103, 10379 आपका आंसर बनेगा। ये तो बेसिक तरीका देखा है सर हम लोगों ने कि ट्रिक के अंदर ट्रिक कैसे लगाई है हम लोगों ने। अब मैं आपको ना डायरेक्ट करना सिखाता हूं। अगर ऐसा क्वेश्चन भी आपके सामने आता है तो आप वो भी डायरेक्टली कर सकते हैं, कोई कैरी वगैरह नहीं लेना है, ठीक है। बस आपको ना कॉम्प्लीमेंट्री नंबर के बारे में पता होना चाहिए। Complementary number sir 100 complementary number कौन कौन से होते हैं, देखो जरा ध्यान से। अगर आप 100 के कॉम्प्लीमेंट्री देखेंगे, मैंने 22 बोला तो 100 में से 22 को माइनस करेंगे, इसका कॉम्प्लीमेंट्री बनेगा 78। कॉम्प्लीमेंट्री नंबर ऐसे नंबर होते हैं जिन दोनों नंबर्स का सम करेंगे तो आपको 100 मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए, 100 मिलना चाहिए। अगर मैंने आपके सामने लिखा 33, 33 का कॉम्प्लीमेंट्री कितना होगा सर, 67 होगा, तभी आपको 100 मिलेगा। 49 का कॉम्प्लीमेंट्री नंबर अगर मैं आपसे पूछता हूं, आप बोलेंगे कितना होगा सर, 51 होगा, तभी आपको 100 मिलेगा।
वैसे ही अगर मैं आपसे 21 का कॉम्प्लीमेंट्री नंबर पूछता हूं तो आप बोलेंगे सर 79 होगा, राइट। 63 का कॉम्प्लीमेंट्री नंबर अगर मैंने आपसे पूछा आप बोलेंगे सर 37 होगा, तभी इसका सम 100 बनेगा। सो कॉम्प्लीमेंट्री नंबर थोड़ा सा क्लियर हो गया है आप लोगों को, आप बोलेंगे हाँ सर। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को, ठीक है। अब एक छोटा सा काम करना, 107 में से 3 को माइनस करेंगे कितना होगा 104, उसमें से एक और माइनस कर लो कितना होगा 103। या फिर 97 में 7 को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा 104 हो जाएगा, उसमें से एक कम कर लो, एक कम करना है बस आपको। एक जब आपने कम किया तो आपको क्या मिल जाएगा 103। 97 प्लस 7 104, उसमें से बस एक कम कर लो, या 107 में से 3 कम किया 104, उसमें से एक कम करके 103 लिख दिया, ठीक है। अब सर जब 7 में 3 का मल्टीप्लाई करोगे तो ये बनेगा माइनस ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन का जो कॉम्प्लीमेंट्री नंबर है बस वो लिख दो आप लोग। 21 का कॉम्प्लीमेंट्री नंबर 79, 79 यहां पर लगा दिया, आपका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक और बात डिटेल में एग्जाम्पल के साथ इसको समझते हैं, इसका थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना है और जब प्रैक्टिस करोगे ऑटोमेटिक आप जल्दी से आंसर निकाल पाएंगे। जैसे कि आप लोगों को मल्टीप्लाई करना है 103 में 97 का, 103 में 97 का मल्टीप्लाई करना है। आपने देखा सर कितना है 103 है, कितना ज्यादा है 3 ज्यादा है। उसके बाद क्या 97 कितना कम है 3 कम है सर, इतना क्लियर है? हाँ सर। अब क्या करना है बेटा, या तो 103 में से 3 माइनस कर दो 100 हो जाएगा, या 97 में 3 ऐड कर दो 100 हो जाएगा, बट 100 में से एक कम कर लेना है, एक कम करोगे कितना आ जाएगा 99। अब आप क्या करोगे, 3 में 3 का मल्टीप्लाई करोगे माइनस नाइन होगा, माइनस नाइन का कॉम्प्लीमेंट्री नंबर 91 होता है, क्या होता है 91, आगे 91 लगा दो, आपका आंसर आ जाएगा। I hope so कि ये ट्रिक आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर समझ में आ गई होगी। अब आपके पास 100 से कोई नंबर बड़ा हो, कोई नंबर छोटा हो, बड़े नंबर्स का मल्टीप्लाई करना है कर सकते हो, छोटे नंबर का मल्टीप्लाई करना है कर सकते हो, एक बड़ा एक छोटा नंबर होता है हो जाता है तो भी आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। ऐसे ही दोस्तों आने वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर 200 के नियर अबाउट नंबर हुआ, 300 के नियर हुआ, चार फोर हंड्रेड के नियर अबाउट हुआ, 500 के नियर अबाउट हुआ, तो आप कैसे सवाल को तेजी से बना सकते हैं, कैलकुलेशन को कैसे तेजी से बना सकते हैं, ठीक है। अभी आपके लिए कुछ सवाल है होमवर्क के लिए जो आप लोगों को कमेंट्स करके बताना है, आंसर क्या होगा, गलती नहीं होना चाहिए। तो ये रहे आपके होमवर्क के क्वेश्चन, सारे बच्चे आंसर बताएंगे इस सारे कैलकुलेशन का, है ना। खुद से ट्राई करके देखना, 102 में 104 का मल्टीप्लाई, 102 में 94 का मल्टीप्लाई, 98 मल्टीप्लाई बाय 94 एंड 106 में आपको मल्टीप्लाई करना है 96 का। कमेंट्स में चारों सवालों के आंसर आप इसी ट्रिक से निकालकर कमेंट करके बताएंगे। इसी के साथ अगर आप लोगों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो maths बाय सुमित सर ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, या फिर स्कैनर से स्कैन करके भी इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को जो अपडेट नोटिफिकेशन मिलेंगे या जो भी अपडेट आती है एग्जामिनेशन रिलेटेड वो मिल जाएगी। साथ में जो भी हमारी यूट्यूब क्लास होती है उसके क्लासेस के लिंक आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगे। स्टडी के लिए पीडीएफ नोट्स वगैरह भी यहाँ पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों हमारे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए सभी अपना ध्यान रखेंगे। Thank you so much, bye bye, take care.